फ्रेंड्स बाहू पली की चर्चा जो है वो यहां पर कलकी के एसाब से काफी ज़दा होती भी देखने को मिर रही है यहां पर लोग जो भी फैंसे परबास अना के वो यह बात करते हुए दिखाई दिये हैं कि भाई साब परबास अना ने जिस लेविल की तबहाई जिस आता हुए देखने को मिला है अलू अर्जुन ने बोला है कि भाई परबास अना जो यहां पर एक्टर है वो भाई सब टैलेंटिट एक्टर है उन्होंने जो के हमको बाहू बली और भाई सब सलाट जैसी मुवी दी हैं और उनके बाद जो हाई पैकलकी की वो काफी जादा लेगी उसके लाव यहां पर जो के कलकी के पार्ट वान की शूटिंग भी कंप्लीट हो चुकी है ऐसी रिपोर्ट्स आती भी देखने को मिल रही है अब यह कितनी सच्चा है यह क्या सीन से यह तो नहीं पता लेकिन यहां पर यह बोला जारा कि अभी जो करेंट लिए वह प्रोग्रेस के अंदर है लेकिन दोस्तों ऐसा अभी फिलाल नहीं हो सकता है कि यहां पर अभी तक ट्रेलर टीजर या फिर कुछ भी चीज़ें नहीं आई जिसके उपर हम अंदा लागा लाए लेकिन अब यहां पर चांसिस यह है कि यह जो इस मुई का टीजर है वो हमको जल से जल आता हुआ देखनी को मिल सकता है, हो सकता है कि इस मन्त को छोड़कर नेक्स्ट मन्त के अंदर जो कि फाइनली हमको टीजर की आन्नॉसमेंट और टीजर के बारे में कुछ आपको रिपोर्ट आती भी देखनी को मिलें तो भाई अगर ऐसा हो गया तो यहांपर कलकी की हाइप काफी ज्यादा बढ़ जाएगी उसके अलावा यहांपर अगर मैं आपको बता हून तो यहांपर कलकी फुली लॉड़ेट विध सर्प्राइज़ होने वाली है लोर्स ओ लो federल्स ड्यॉक्ड़ बढ़ सें जो कि काफ़ी जदा excitement level है फैंस के अंदर और अब देखते हैं क्या सीन्स होते हैं फैंस को जो यहां पर कैसे ना गश्वीन प्रबास ना सरप्राइज कर देते हैं कलकी के थुरू यह चोड़ी सी वीडियो थी कलकी के बारे मैं होप कि आपको यह वीडियो पसंदे होगी और आप यहांबर कलकी मुई के बारे में और ज्यादा अपडेटेड ना चाहते हैं तो हमाँ चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाना मत भूलेगा कलकी से रिलेटिट हर एक जो आपको हम सबसे पहले पहुंचा तरहेंगे मिलते ही नेक्स आने वाली वीडियो के अंदर तब तक अपना ख्यार लखी का की बाचिंग में तैंक्यों पर वाचिंग और हरी करेशन राधे राधी दोस्तों